एलो फ्रेंड्स, I welcome all of you on the Fast Track Defense Channel, in this वीडियो, we are going to talk about Air Force X and Y Group examination, जैसा कि आप सभी को पता है कि जो Air Force X and Y Group का exam हुआ था, Air Force Intake 1 2021 के लिए, जो all over India में 12th of July से 18th of July 2021 को all over India में कराया गया था, और अभी तो December भी बीत गया, January भी बीत गया, and now we have entered the month of February 2022, but still there is no update regarding the result of Air Force X and Y Group, फिलहाल अभी government के तरप से एक important update आया है, जो कि Air Force के official site, जो कि Airman selection का जो official site है, उस पे एक update आया है, उस update को मैं आपको आज की इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, और बताने वाला हूँ कि आखिर इसका result कब तक आ सकता है, update क्या है, और क्या-क्या जो intake 2 2021 का जो exam होने वाला है, इसका भी vacancy अभी तक नहीं आया है, इसमें कितने सारे student को बुलाए जाएगा, complete जानगारी मैं आपको आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ, इसलिए अगर आप चैनल पर पहली बार नदर चैनल को subscribe कर लें और इस वीडियो को like करना ना भू और उसमें मैंने तीन वीडियो अल्रेडी डाज चुका हूँ, आप हमारे इस चैनल के playlist पर जाएं और NDA 1 2021 से related, जो भी current affairs वीडियो हैं आप उसे जरूर देखें और आपको इससे काफी helpful होने वाला है, friends आगे बढ़ने से पहले आप सभी से question पूछना चाहूँगा, और य ये question आपको NDA या CDS के exam में भी देखने को मिल सकता है, so जो question which is appearing on your screen, which one of the following Samarans of Indian Navy Calvary class has commenced its seat trial in February 2022, फिलहाल ये Samarans अभी news में था, so ये चार आपके options हैं, option A, INS Vagir, option B, INS Vela, option C, INS Vikrant, option D, INS Karanj, अगर आपको इसका answer पता है, तो अभी आप इस वीडियो को post करें, और comment section में जाके आप अपना comment दे सकते हैं, और आप इस वीडियो में अन तक बढ़े रहे हैं, क्योंकि आपको इसका answer मैं वीडियो के अन्त में provide करा दूँगा, plus आपको ये भी पता चल दाएगा कि Air Force का result कब आने वाला है, और intake to 2021 का information कब आएगा, तो friends, आगे बढ़ने से पहले Unacademy के तरफ से एक important update आया है, अपडेट यह है कि Unacademy पे अभी Air Force X Group का एक complete batch आगे है, जो की प्रमोस बच है, और यहाँ पे आप list of educators भी देख सकते हैं, और यह 2nd 5 से 2nd of April तक चलने वाला है, और अगर आप अपने NDA exam के preparation and academic के साथ करना चाहते हैं, तो आपके लिए RunBubi 2.0 जो की 60 days batch course होने वाला है, 2nd 5 से 31st mark तक होने वाला है, और यहाँ पे आप list of educators भी देख सकते हैं, यहाँ पे इंडिया के top level के educator आपको मिल जाएंगे, अगर आप cost guard के तियार यह Unacademy के साथ करन और इस subscription को लेने से पहले आपको एक code मांगा जाएगा, उस referral code में आपको FD10 code करना है, ताकि आपको 10% का instant discount मिल जाएगा Unacademy के सभी courses पे, अगर आप NDA का plus का subscription लेना चाहते हैं, क्योंकि अभी NDA के subscription पे price होने वाला है, तो यहाँ पे आप prices देख सकते हैं, 24 month, 12 month, 6 month, 3 month, और 1 month के, यह prices आपको completely pay नहीं करने हैं, pay करने से पहले आपसे एक referral code मांगा जाएगा, उस referral code में आप simply FD10 type करेंगे, तो आपको 10% का additional discount मिल जाएगा Unacademy के सारे courses पे, और अगर आप Air Force, Navy या फिर Coast Guard की preparation कर रहे हैं, तो यहाँ भी आपको complete prices पे नहीं करने हैं, pay करने से पह आपके Unacademy के साइट पे register कर सकते हैं, so friends अब बापस चाते हैं अपने इस वीडियो के main topic पे, जैसा कि मैं आपको starting में ही बोल दिया था कि मैं आपको इस Air Force X and Y group के official news के बारे में बताने वाला हूं, तो सबसे पहले आप अपने phone में Google website open कर लें, उसके बाद आपको simply जो Air Force X group का official site है, उसका आप यहाँ पे type कर लें CASB का जो official site है, जैसे ही आप CASB type करेंगे, आप उसे search कर दें, आप जैसे ही search करेंगे, आपके screen पे इस type का कुछ interface open हो जाएगा, so जो आपका सबसे पहले जो आएगा आपके screen के portal page, जो आप यहाँ पे देखने, CASB home, airmanselection.cdac.in, आप जैसे ही इस पे click करेंगे, then you will be directed to the official page of airmanselection board, और यहाँ पे जो notice आया है, यह notice अभी latest है, क्योंकि यहाँ पे date भी दे दिया गया है, 31st of January 2022, मतलब 31.01.2022 को एक important update आया है, Air Force के तरफ से, और यह update क्या है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, और यह complete official है, आप यहाँ पे Air Force official site का यहाँ पे logo देख सकते हैं, और प्लेस मैं आपको और नीचे भी scroll करके दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे apply online gallantry awards, coming opportunity, complete details आपको यहाँ पे मिल जाएगी, यह Air Force का official site है, तो जो update आया है, update यही है कि due to the administrative reasons, conduct of enrollment of airman for the intake 2.2021 and declaration of intake 1.2021 are delayed, candidates are advised to keep checking their mail and CASB web portal और इसको 31 of January 2022 को update किया गया था, मतलब अगर मैं simple मैं आपको समझाओं, तो यहाँ पे बताया गया है कि कुछ administrative कारणों के बज़ाए से जो इसका result जो delay हो रहा है, उसी के, इस administrative कारण के बज़ाए से हो रहा है, और आपको अपना email और अपना जो CASB का portal है, जो airman का portal है, उसको आपको daily basis पे check करते रहा है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इस month के end तक by February end और by March starting, आपका result तो sure आजाएगा Air Force का, और उसके बाद आपका जो second stage है, second stage में आपका physical होता है, आपका group discussion होता है, और यहाँ जो भी परक्रिया होती है, मैं आपको इस channel क मादम से provide करा दूँगा, इसलिए आप चनल को subscribe कर लें, और जो intake 2021 का जो होने वाला है, इसका भी form जल्द ही निकलने वाला है, इसलिए आप अपना portal, जो CASB का official portal है, आप उस पे भी check करते रहें, और जिस email ID से आपने register किया था, उसको भी आप daily basis पे कम से कम एक बार जरूर चेक करें, यूँकि इसका result और जो notification 2021 का जो update का होने वाला, इसका भी notification वहीं पे आएगा, so friends, this was the end of the video, अगर आपको कोई भी doubt है, Air Force exams related या फिर ND exams related, आप अपने doubt को comment कर सकते हैं, और ये भी आप comment करें कि on which topic should I bring next video, friends, अब वापस से आते हैं अपने उस question पे, जो question मैंने आ आपको starting में पुझा था, so जो question था, which of the following summaries of Indian Navy Calvary class has commenced its sea trial in February 2022, और ये चार आपके options थे, so जो यहाँ पे correct answer होने वाला है, ये correct answer आपका INS बजीर है, और ये इसलिए इंडियूज में था, क्योंकि जो इंडिया और फ्रांस एक joint partnership किया है in the field of Indian Navy, और उस partnership के तहत, India and France, they have collaborated to build six summaries for the Indian Navy, और इस six में से, five summaries to already complete हो गया है, और ये जो INS बजीर है, ये था, fifth summaries, इसलिए इसका sea trial भी start हो गया है, so यहाँ पे आपका correct answer, A option है, INS बजीर है, और अगर आप अपने India 1-2022 और Serious 1-2022 के current efforts का preparation करना चाते हैं, तो आप इस channel में जुड़िदा है, क्योंकि इस पे मैंने already कही सारे videos start चुका हूँ, so friends, this was the end of the video, still if you have any other doubt, put your doubt in the comment section, thank you friends for doing until the end, thank you, jahean